रशेया की काजन सेटी में ब्रिक्स का समिट हो रहा है, भारत इस समिट में भाग ले रहा है, ब्रिक्स का एक फांडिंग मेंबर होने के नाते, उसकी एक responsibility है कि ब्रिक्स को एक game changer international platform बनाया जाए आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि भारत की ब्रिक्स की पूरी नीती क्या है और कैसे इस ब्रिक्स के मीटिंग में भारत ने एक diplomatic master stroke के तहत चार बड़े महत्वपून points अचीव करने की कोशिश की है, जिससे की हर एक भारतिये को गर्व होगा कि भारत अंतर अश्र पूर्ण position लेते हुए इस चीज को समझ चुका है कि हमने एक ऐसे platform का creation किया है, जो platform western countries और खास करके अमेरिका जो है, उसके agenda को implement नहीं होने देगा, कहने का मूल रूप से मक्सद ये है कि ब्रिक्स एक इस प्रकार की संस्था बन चुकी है, एक ऐसा संगठन बन चुका है, जो की एक developing world और जो की एक outside the umbrella of US का जो world है, उसकी एक बहुत बड़ी voice बन चुका है, अब जैसे जैसे ब्रिक्स के देश 2000 वर्ष से जब से ब्रिक्स का गठन हुआ, पिछले 24 सालों में अंतराश्ट्रिय इविंट्स को देखते आये हैं, ब्रिक्स के देशों को एक चीज य एक बहुत बड़ा महत्वपून platform होगा, और कोई देश नहीं, पर भारत को ये चीज जरूर समझ आ चुकी है, कि यदि अगर अमेरिका भारत की fault lines को पकड़के, और भारत की fault lines के साथ खिलवाड करेगा, और भारत की अंतराश्ट्रिय छवी को बरबाद करेगा, तो कम से क हम Bricks के इस platform का परयोग करके, अमेरिका को वो जवाब दे सकते हैं, अब दो चीजें बड़ी महत्वपून हैं, सबसे पहला, कि अगर आप पिछले चन महीने के भारत और अमेरिका के रिष्टों को देखें, तो दो-तीन elements बहुत जादा dominant कर रहे हैं, सबसे पहला element था, कि भ लिकास यादव के पूरे narrative की story को manufacture किया गया, कि भई आपने एक RAW के official के तुरू उसको मरवाने की कोशिश करी, RAW आज की date में कोई भारत की इतनी कच्ची agency नहीं है, कि जो इस परकार की हरकत करेगी, RAW एक ऐसी agency है, जिसने अपने पैदा होने के चन सालों के अंदर अंदर ही, एक देश को पैदा कर दिया था, जिसका नाम है बंगलादेश, तो अगर वो चार या पांच साल की agency उस समय ये capability रखती थी, कि वो एक देश पैदा कर दे, तो जाहिर सी बात है कि वो इस प्रकार की capability तो रखती नहीं, कि इतना जो आप एक fake सा narrative बना कर विकास यादव के ल है, उस पपू ने भी यही अरकते करी जो पपू अक्सर पूरे विश्व तोर पर करते आते हैं, self goal करना, निजजर की killing को लेके, five eyes के intelligence को लेके, सारा का सारा जो खेल था वो सिरफ ये था, कि भारत की एक अंतराश्रिय चवी जो है, उसके उपर एक आँच लाई जाए, पर अब सवाल ये उड़ता है, कि भारत ने इन सब को कैसे respond किया, सबसे पहले भारत ने ये चीज़ accept कर ली, कि आप अगर इस परकार की fault lines manufacture करके, create करके उनको छेड़ चाड़ करेंगे, तो हमारे पास BRICS एक platform है, BRICS में पिछले साल से लेके इस साल तक, जो हैनिस बर्ग का जो summit हुआ last year और इसके बाद जो अब काजन रशिया में आज summit हो रहा है, भारत ने एक निरने ये ले लिया है, कि हम एक de-dollarization के उपर एक focus करेंगे, भारत की रणनीती बहुत सपष्ट है, भारत ने ये बात बार अक्सर पिछले एक साल में कई platforms पे ये बता दी है, कि हम एक multipolar world चाते हैं, और इस multipolar world में global trade के लिए, विश्वतोर के वेपार के लिए multiple currencies होने की आवशकता है, भारत ने indirectly अमेरिका को ये signal दे दिया है, कि आपका जो US dollar है, ये कोई एक global reserve currency आपने जो बनाई थी वो ठीक है, लेकिन ये global reserve currency बनी इस कारण से, क्योंकि दूसरे देशों ने इसको global reserve currency बनने के लिए आपका सयोग किया, लेकिन यदि आप दूसरे देशों का सयोग नहीं करेंगे, तो ये मत भूलिएगा, कि विश्व के पास और भारत खास करके एक ऐसा देश है, आज उसके पास, एक alternative global currency को promote करना उस idea को champion करने की एक शक्ती है, और भारत एक आज की date में ऐसा देश है, जो अगर अंतराश्टी इस तर पर ये बात करे, कि एक alternate currency to American dollar की आवशकता है, तो कोई ऐसा देश नहीं है, जो भारत के इस suggestion को और idea को हलका लेगा, और सबसे बहतरीन अगर कोई हमारे पास platform में इस point को लेके चर्चा करने का, तो वो और कोई नहीं बलकी bricks है, क्योंकि bricks में दूसरा जो महत्वपूर्ट कारेक्ट एक player है, उसका नाम है Russia, रशिया ने इस cousin summit के लिए 38 से जादा country को नियोता दिया, कि आप आईए, और आकर इस brick summit में भाग लीजिए, और America ने जब य grouping बनता जा रहा है, इस context में America ने कोई कसर नहीं छोड़ी, दूसरे देशों को डराने की, दमकाने की, उन 38 देशों को, जिनको Russia ने नियोता दिया था, उन देशों में America के जो राजदूत ambassadors हैं, उन्हों ने उन देशों के head of the states को डराया, दमकाया, इस हद तक, ये कहते कि आप कुछ भी हो जाए, Russia के इस sponsored BRICS summit में भाग नहीं लेंगे, पर क्या इसमें America कुछ कामियाबी प्राप्त कर पाया, एक जगा पर उसने ये कामियाबी प्राप्त करी, Russia के लेडमिर पुटिन ने साओधी अरेबिया के मुहमत बिन सल्मान को नियोता दिया था, अमेरिक 38 कंट्रियों को डराने धमकाने के बाद, यदि आज की डेट में केवल एक साओधी अरेबिया जैसा देश, अगर अमेरिका की बात मान रहा है, तो ये बात तो सपष्ट हो गई, अमेरिका का influence कितना है पूरे वर्ल्ड में, ये बहुत सपष्ट पूरे वर्ल्ड के सामने है दूसरी बात, अब इस BRICS summit में भारत की जो रणनीती थी वो बड़ी सपष्ट थी, भारत ने ये बात बोली कि हम multipolar world में multiple currencies में trade चाते हैं, भारत ने ये point put up किया, कि चाइना आपके पास आपका युवान है, तो भारत के पास अपना रुप्या है, और आज BRICS को एक reserve currency बन थी, उसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए भारत ने ये सपष्ट कर दिया, कि अंतराश्ट्रियस तरपर यदि आज की date में एक global reserve currency जिसके तहत payments की जाएं व्यपार की, उसमें भारत का रुपया एक बहुत महत्वपून तरीके से होना चाहिए, तो BRICS summit का सबसे पहला achievement भ तो ध्यान से गौर करके समझने की कोशिश कीजिए, कि भारत ने ये कह दिया, कि वो एक currency नहीं होगी, बलकि multipolar world में multiple currencies होगी, इससे हमने चाइना को भी एक सबक दे दिया, कि चाइना जो आज की rate में ये बार-बार एक ख्वाप रखके बैठा है, कि BRICS को वो dominate कर रहेगा, इस चीज में हमने चाइना को बहुत प्यार से कट कर दिया, कि आप अपने यवान को अगर BRICS के currency reserve की एक reserve currency बनाना चाते हैं, तो बनाएए, हमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये जरूर याद रखिएगा, कि साथ-साथ रूपिया भी बनेगा, और रशिया का रूबल भी तो एक चीज तो तैह है, कि अब multipolar world means multipolar currencies, ये चीज तो सपष्ट हो गई, दूसरी सबसे बड़ी चीज, इस BRICS summit में, इसी के side lines पर, भारत ने और रूस ने, एक बहुत ही गजब का master stroke खेला है, diplomatic level पर, जिसको हम कहते हैं, astro diplomacy का एक aspect, ये क्या है, समझने की कोशिश करते है भारत के प्रदान मंतरी ने जब रूस के counterpart से बात करी, तो रूस के counterpart के साथ, दोनों देशों ने मिलकर, एक बड़ा मैत्वपूर्ण, space exploration consortium त्यार किया है, अब ये space exploration consortium त्यार करने की क्या आवशकता है, इससे भारत ने दो लोगों को बहुत सपष्ट signal दिये हैं, कौन है पहला है चाइना और दूसरा है अमेरिका, कैसे, space exploration consortium जो भारत ने और रूस में मिलकर अभी बनाया है, इसके तहट भारत और रूस एक बड़ी, यूनीक, नई, और पहली बार विश्व में एक ऐसी चीज़ करने जा रहे हैं, जिसके बारे में दूसरे देश अभी तक रहे हैं, और वो ये है कि रूस और भारत मिलकर small modular reactors बनाने जा रहे हैं, और ये small modular reactors जो हैं, इनको चांद यानि कि lunar surface पे चलाया जाएगा, भारत ने और रूस ने निरने ये भी लिया है, कि ये जो small modular reactor होगा, ये एक experimental reactor होगा, ये केवल 0.5 megawatt की बिजली को produce करेगा, ये एक शुरुवाती चीज है, और ये महत्वपुन इस कारण से है, क्योंके आप चीज को समझने की कोशिश कीजिए, अभी तक अगर मान लीजिए कि कोई एक ऐसा देश है, जो पहली बात तो small modular reactor में काम कर रहा है, वो है basically America, और America के अंदर एक company है जिसका नाम है Olka Inc., अमे research कर रही है, लेकिन फरक देखिए, कि America की Olka Inc. का जो small modular reactor है, वो केवल और केवल अभी डेड़ मेगावाट पर ही पहुँच पाया है, और वो केवल डेड़ मेगावाट तक के ही small modular reactor को conceptualize कर पाया है, इसी चीज को भारत ने और रूस ने मिलकर तोड़ने की कोशिश की है, कै से, मैंने आपको बताया कि भारत और रूस ने मिलकर जो space exploration consortium के तहत निरने लिया है, उसमें small modular reactor का भी एक miniature micro variant है, जिसमें हम आधे मेगावाट electricity को generate करेंगे, अब आप कहेंगे कि डेड़ मेगावाट तो जादा है, आधा मेगावाट तो कम है, तो इसमें तो America को फायदा ह और भारत और रूस को नहीं हुआ, आप गलत हैं अपने सोच में, क्यूंकि अगर एक micro small modular reactor एक reality बन जाता है, और चांद के surface पे एक experimental reactor रख दिया जाता है, तो आने वाले समय में ये एक नया innovation होगा science and technology में, जिसको पहली बात तो भारत और रूस champion कर पाएंगे, दूसरी बा challenge दिया है, यदि अमेरिका अभी गुर्पतवन सिंग, पन्नू, विकास, यादाव और कैनेडा के dustbin, टूडो, अंतराश्ट्रिय पप्पू को लेकर, अगर अभी तक नहीं सुधर पा रही है, तो उसको ये चीज समझ जानी चाहिए, कि आप इन छोटे-छोटे चीज़ों अगर भारत ने अमेरिका को एक जवाब दिया है, रूस के साथ मिलके, तो रूस ने इस Space Exploration Consortium में भारत के साथ जुड़के, अपना बदला चीन से निकाला है, क्योंकि चीन बहुत लंबे समय से एक International Lunar Research Center को बना रहा है, और ये जो International Lunar Research Station है, जिसको ILRS के नाम से भी जाना जाता है, ये ILRS जो है International Lunar Research Station, इसमें चीन बेसिकली दो चीजें कर रहा है, सबसे पहले तो वो ये कह रहा है कि ये International Lunar Research Station, चीन की सरकार द्वारा बनाया गया है, चीन जो है इसको champion करेगा, दूसरे देश यदि कोई जुड़ना चाहें, तो वो चीन के साथ जुड़ें, औ उसने रूस को नियोता दिया कि आप जुड़िये, और रूस को ये feel लगा कि भई हमें इस International Lunar Research Station में एक भागेदार के होने के सवाए, आप हमारे को एक junior परिस्थिती में लाके खड़ा कर रहे हैं, ये सोचते हुए और कहते हुए कि रूस जो है वो आपका एक subordinate है, जो आ प्रोजेक्ट को allocate करता है, तो वहाँ पर चीन दूसरे देश को जाके ये बोलता है, आपको हम बताएंगे कि आपके देश में कौन सा infrastructure का project होना चाहिए, अब ये चीज आप अफरीका के भूके नंगे गरीब देशों के साथ कर सकते हैं, लेकिन एक रूस जैसी विश्वश सकती के साथ, जो की एक समय पर अमेरिका का एक global competitor था और आज की date में अमेरिका को तैसनेस करके खतम करने की एक रणनीती बना चुका है, उस देश को कम से कम जो है, आप एक junior partner बना कर यहां नहीं ला सकते, तो गेम क्या है, गेम समझिए, भारत के साथ Space Exploration Consortium में, रूस ने स उसको एक subordinate status देने की करी, उससे कहीं न कहीं रूस भारत के लाप में चला गया, और भारत ने रूस के साथ इस Space Exploration Consortium जो इन्होंने अभी Brick Summit के तहत बनाया, इसके तहत अमेरिका को बता दिया कि भाई, आप अगर R&D जितनी मर्जी करना चाहें करिए, आप से पहले R&D हम दोनों मिलके करेंगे और दोनों की जब combined technological prowess एक साथ आईगी, तो आप से पहले और आपकी जो Olka Inc. नाम की company है, उससे पहले हम अपने small modular reactor को एक micro level का जो है, उसको तयार करके lunar surface पे चला देंगे, अब आते हैं कि भाई, इस पूरे summit में, तीसरी सबसे बड़ी भारत की पर जब विश्व युद्ध दो खतम हुआ था, उसके बाद बहुत सारे देश decolonize हुए थे, ये वो देश थे जिनको पुराने लोगों ने colonize करके रखा था, ब्रिटन ने जैसे भारत को colonize किया था, उसी तरीके से फ्रांस ने और अन्य यूरोप के जो देश थे, उन्हो हम कहते हैं कि हम अजाद हुए और उसके बाद उसी तरीके से बाकी देश 1950 और 1960 के दशक में अपने-पने colonial पार्टनर से अजादी प्राप्त करके वो भी अजाद हुए, अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, कि जैसे ही decolonization हुआ, इस decolonization के बाद जो शक्तियां थी, जो पहले जिन्होंने colonial control बनाया हुआ था, उनसे ये चीज़ डाइजेस्ट नहीं हुई कि अब हमारा power और हमारा control एकदम से खतम हो गया, तो उस समय 1950 और 60 के दशक में अंतर अश्टियस तर पर जो एक concept चला उसका नाम था, North-South Cooperation, और North-South Cooperation में जो ये Western countries थी, अमेरिका और यूरोप की, इन्होंने पूरे विश्वो को दो भागों में बांड दिया, इन्होंने काहा कि बहुती जादा विकास वाले लोग हैं, हमारे यहां पर जिस मातरा की development और विकास हुई है, वो दूसरे देशों में नहीं है, और इन्होंने दूसरा जो concept उस समय create किया, वो North है जिसमें हम हैं, तो हमारे सामने एक है Global South, और Global South में सारे भूके नंगे देश हैं, सारे यह गरीब देश हैं, और यह वो देश हैं, जिनको यही नहीं पता कि विकास करना कैसे है, इनको यहीं नहीं पता कि आजादी तो ले ली, लेकिन अब करना क्या है, इस पूरे context में जब यह North-South डिबेट चला, इस North-South डिबेट के तहट उस समय अमेरिका और अन्य देशों ने मिलकर, World Bank और IMF जैसी संस्थाओं को बनाने के बाद, उनका प्रयोग करके, इन सारे गरीब देशों के उपर एक indirect control बनाने की कोशिश करी, इन लोगों को indirect control इस तरीके से किया गया कि यहां पर आके Global South के देशों को बोला गया कि आपको तो पता नहीं विकास कैसे होता है, आपको क्या पता कि सडक कैसे बनानी है, आपको क्या पता कि पानी के प्रोजेक्ट जो irrigation के हैं वो कैसे करने है, आपको क्या पता कि खेती बाड़ी में Science and Technology का क्या रोल है, तो इ इन देशों के ऊपर दुबारा से बनाई रखा, लेकिन जब शीत युद्ध खतम हुआ, तब इन जो Global South की Countries थी, इन लोगों को एक चीज तो समझ आ गई की, Global North के साथ इंगेज करके, अमेरिका और यूरोप के अन्ने देशों के साथ इंगेज करके, World Bank IMF जैसे समस्थाओ के साथ इंगेज करके, हमें कोई फाइदा नहीं हुआ, और इस कारण से शीत युद्ध खतम हुने के बाद 1990 के दशक में, जो नया कॉंसेप्ट North-South Cooperation के parallel में आया, उसको कहते हैं South-South Cooperation, South-South Cooperation के आइडिया को उस समय champion करने का एक बहुत बड़ा देश भारत पी था, भ इसमें दो रणनीतियां हमने अपनाई, पहले लगबग आज से 20-25 साल पहले तक, भारत सिरफ South-South Cooperation की बात किया करता था, South-South Cooperation में भारत ये कहता था कि जो अन्य देश हैं, जो Global South के हैं, यानि कि वो देश जिनका Decolonization हुआ था हमारी तरह, उनकी समस्याएं हमारी जैस अगर आज मान लीजिए कि निपाल में किसी प्रकार का Malaria का Outbreak हो जाता है, तो ये Malaria के Outbreak को भारत बहतर समझ सकता है, क्योंकि भारत में भी Malaria की समस्या है, अमेरिका जहां पर Malaria का मच्छर ही नहीं है, और जहां पर उसको ये पता ही नहीं समस्या क्या है, वो कैसे गा कि भारत मलेरिया के समस्या को टैकल कैसे किया जाए, दिक्कत क्या थी, दिक्कत ये थी कि 1990 से लेके लगबग 2010-11 तक भारत जो South-South Cooperation की बात करता था, उसमें ये बहुत rightly point जताता जरूर था, कि हमारी समस्याएं और Global South की समस्याएं सेम हैं, पर सवाए इसको theory के level पर ब नहीं था, 2014 के बाद से जब से नहीं सरकार आई, तब से एक global level पर मुहीम के तहट, भारत की सरकार ने ये निरने लिया कि और कुछ नहीं तो हम Global South के idea को अब champion करेंगे, और भारत की सरकार ने पिछले 10-10 सालों में एक नीती ये भी बनाई, कि भारत अब सिरफ Global South के idea को और South South cooperation के idea को बोलेगा नहीं, बलकि इसको हर जगा emphasize करके समझाएगा, और जहां तक हो पाए, इसके लिए projects बनाएगा, जिसके तहत, भारत ये एक point create कर पाए, कि हम सिरफ Global South और South South cooperation के idea को बोलते नहीं, अमल भी करते हैं, अब सबसे पहले भारत ने एक रणनीती के तहत, पिछल भी Global Platform हो, वो चाए संयुकतराष्ट्रे हो, वो चाए पिछले साल भारत में हुआ G20 का समिट हो, और या फिर अभी हाली में ये वाला BRICS का समिट हो, हर ऐसे अंतराष्ट्रिये platform पर, जिसमें भारत एक बहुत crucial actor है, भारत ने उन सारे platforms पर, पहली बात तो Global South के interests की बात करी और दूसरी बात, उसने South-South Cooperation के idea को पूरे विश्व के सामने रखा, दूसरा, भारत ने सिरफ इन ideas को जो थियोरी में अभी तक चल रहे थे रखा नहीं, जैसा कि मैंने आपको बताया, भारत ने कदम उठाए इनको अमल करने के लिए, For example, भारत आज की date में एक विश्व तोर पर, जितनी भी Global South की countries हैं, वहाँ पर digital public infrastructure के एक concept को बढ़ावा दे रहा है, भारत की diplomacy का, कूटनीती का एक ये बहुत बड़ा silent aspect है, आपने ये चीज सुनी होगी, और आप में से कई लोग ये जानते होंगे, कि आज भारत के कई ऐस दोस्त हैं, जहां पर भारत का UPI payment वाला जो system है, जिसको हम Bheem UPI payments कहते हैं, वो चलता है, और ये सिरफ भारत के आसपास के देशों में नहीं, ये तो यूरोप में France तक जो है, वहाँ पर भी आज की date में Bheem और UPI popular हो रहा है, अब आप इस चीज को समझिए कि ये जो digital public infrastructure का concept है, इसके तहद भारत ने एक message देने की ये कोशिश करी है, कि हमारे जैसे देश, जो की अमेरिका जैसे लोगों के नजर में भूके नंगे गरीब देश, ग्लोबल साउथ के देश हैं, वो भी digital public infrastructure create कर सकते हैं, जो दूसरे लोग भी follow कर सकते हैं, पहली बात, इसी तरीके स भारत ने एक coalition for disaster resilience infrastructure है, इसको global level पर champion किया, और इसको भी अभी हाली के brick summit में, digital public infrastructure के साथ, दुबारा ये शब्द को बोला, और तीसरा, भारत ने इस brick summit में फिर से, पूरे विश्व के सामने, एक और बार international solar alliance की बात करी, और ये बात बताई, कि ये जो international solar alliance है, इसके तहत भी जो global south है, वो आज की date में clean energy और climate change के debate में एक बहुत बड़ा credible भागेदार बन सकता है, खास कर के तब जब global north की countries जो है, वो अपने उपर production को cut करने के किसी भी प्रकार के legally binding target को लेने से संकोच कर रही है, तो भारत ने सिरफ इस brick summit में दुबारा से south south cooperation और global south सिरफ बोला नह बलकि उसने वो projects भी बताए और जताए, जिसके तहत पूरे अंतराश्रीय स्तर पर एक ये message गया, और ये message गया कि भारत सिरफ आज की date में global south के इन projects के बारे में बोलता नहीं, काम भी करता है और उसने projects दिखाए भी, अब आप सोचेंगे कि इन projects को बताने से bricks में, जिसका इन project से कोई नाता नहीं, फाइदा क्या होगा, दो फाइदे हैं, पहला, bricks ये एक हमारे लिए platform है, इस platform के तहत हम आज की date में ये message को communicate कर पा रहे हैं, दूसरे लोगों के तहत, और खास करके एक अंतराश्रीय audience को, और वो भी western audience को, जो bricks को देखके बड़ी negative opinion मना के बैठा है, क्योंकि western countries जो है, bricks का भाग नहीं है, जब bricks का analysis वहां पर किया जाएगा, उनकी media में, तो वहां पर बताया जाएगा कि भारत की तरफ से ये चीज़े बोली गई थी, उनके लोगों के अंदर एक subconscious message जाएगा, और वो message ये जाएगा, दूसरा, कि भारत एक credible international player है, भारत क दरफ से इस चीज़ के बारे में बात करने से, भारत का overall जो credential है, संयोक तराश्ट्रे के security council में एक permanent membership seat के लिए वो strengthen होता है, क्योंकि भारत अपने आपको इस particular platform पे इन points की चर्चा करने से, अपने आपको एक credible international actor के तहत पूटरे कर पाया, और आब आते हैं, आखिर में चौ चौथा master stroke क्या था, चौथा master stroke ये था, कि अगर हम एफरिका की बात करें, तो एफरिका के दो खास देश, जिसमें जिबोती और आज की टिट में इरिटीरिया, ये दो देश ऐसे हैं, जहां पर चीन जो है, अपने naval basis बना रहा है, चीन जो है, अपने इन इलाकों में military presence को बढ़ा रहा है, चीन को counter करने के लिए, इरिटीरिया और जिबोती में, आज अमेरिका, ब्रिटेन, इन लोगों का भी एक तरीके से presence बढ़ चुका है, क्योंकि ये भी चीन को महाँ पर counter करना चाते हैं, लेकिन दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है, कि आज अगर चीन, एफरिक के इरिटीरिया और जिबोती में, अमेरिका और ब्रिटन के साथ competition में लगा है, तो चीन के इस attempt को counter करने के लिए, भारत ने एक बहुत ही silent game खेला है, जिसके बारे में भारत की जनता नहीं जानती, और वो ये है, कि इन ही देशों के आस्पा से एक बड़ा महत्वपून दे के इरिटीरिया और जिबोती में जो चाइना की गेम चल रही थी, उसको counter करने के चकर में, भारत ने एक तरीके से इथोपिया को उठाया, और उसको पिछले साल ब्रिक्स का मेंबर बनाया, और इस साल अभी जो काजन में summit हो रहा है, इस summit में भारत के बदौलत, इथोपिय आज वहाँ पर एक member बन के ब्रिक्स का बैठा है, चीन जो की इस समय सिर्फ जिबोती और इरिटीरिया में अपने base बना रहा था, चीन के पहरों तले हमने जमीन ऐसे खीच दी कि भारत ने इथोपिया को, जो की आज इरिटीरिया और जिबोती के enemies हैं, दोनों जिनकी इथो इथोपिया से बनती नहीं है, हमने उस इथोपिया को एक ऐसे ब्लॉक में लाकर member बना दिया, जिस ब्लॉक में चीन खुद एक member है, अब आप सोचके देखिए, कि जो चीन ने चाल चली थी चन साल पहले, कि S.C.O. जो की शांगई कोपरेशन organization है, वहाँ पर जब वो भारत के साथ साथ पाकिस्तान को लेके आया था, आज हमने वही मजा जो है, चीन को चकाया, कि हमने इरिटीरिया को महां बिठाया और वो भी तब जब इरिटीरिया और जिबोती जो है, जब चीन उन दोनों के साथ लगा हुआ है, और चीन इथोपिया के साथ उस level का engagement नहीं करता जो भारत करता है, और जाहिर सी बात है कि इथोपिया के आने के बाद चीन को एक बहुत जबरदस लेवल पर इरिटेशन हुई, और इरिटेशन ये हुई, कि भई ऐसे देश को आप कियों member मना के लिए जिससे ना तो मेरा कोई नाता है, और सबसे बड़ी बात, ये वो दे जिनके मैं इंगेज कर रहा हूँ, उसके खास adversary, enemy और वैरी हैं, तो भारत की इस game के तहत ये चीज तो प्रूव हो गई, कि चीन को बहुत सारे सबक मिल गए, तो अंत में कहना ये गलत नहीं होगा, कि BRICS का जो ये summit हुआ, ये भारत के point of view से, और भारत की एक अंतराष्ट एक अंतराष्टी स्टर पर neutral image रखी है, और अगर आप भारत की छवी खराब करेंगे, तो भारत आपके जैसी छिचोरी हरकते नहीं करेगा, जो अमेरिका ये अचीन करता है, हम अपने diplomatic master strokes करेंगे, जो इस पूरे वीडियो में हमने चर्चा करी, जिसके तहत भारत अपनी position को बहुत सपष्ट और clear तरीके से पूरे विश्व के सामने पेश कर चुका है, I hope इस वीडियो के बाद, BRICS का summit और BRICS summit में भारत की जो पूरी की पूरी कूरी कूट नहीं थी, वो अब आपको clear हो गई, धन्यवाद